दोस्तो नमस्कार लुणिया केमिस्टर क्लासेज में आप सभी का हार्दिक, स्वागत और अभिनंदन है दोस्तो यदि आपने अभी तक कि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करपिया जो बेल आइकन है उसको दबाईए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि दोस्तो यह वीडियो आपको पसंद आता है पहली बार आप वीडियो देख रहे हो और यदि यह वीडियो आपको पसंद आता है तो अपने यार दोस्तों में इस वीडियो को अधिक से अधिक सेयर कीजिए और लाइक कीजिए चलिए आज अपना जो टोपिक रहेगा बायो मोलिक्यूल में एमिनो एसिड एमिनो अमल क्या होते हैं टोपिक है एमिनो एसिड जिसको आप बोलते हो एमिनो अमल दोस्तो इस नाम से आप प्रिचित होगे एमिनो एसिड क्या होते है तो जहां आपने बायो मुलीकिल फड़ाता जेवनो फड़ाता आपने ये पड़ा कि जो आपके एमिनो एसिड होते है वो एक परकार के प्राकरतिक जेव बहुलक होते है और वो किस से बने होते है प्रोटीन से मिलकर बने होते है तो आप बोल सकते हो कि ये एक परकार के क्या होगे ये उप्राकरतिक जेव बहुलख होते है चलिये दोश्तों इनको आप अलफा एमेनो एसेड भी बोल सकते हो क्या बोला जा सकता है इनको alpha amino acid भी बोला जा सकता है चलिए दोस्तों बात करते हैं देखना इसके structure की क्या होती है यहाँ पर क्या होगा कोई आपका एक एलकिल समोगा होगा उससे जुड़ाओगा कोई carbon होगा यहाँ आपका hydrogen होगा और इसी carbon पर आपका कोई amino group होगा और यहाँ क्या होगा आपका सिवच समझ गए मेरी बात को चलिए दोस्तों इसको alpha amino amino क्यों कहां गया आपको दिख रहा है carboxylik amal इसको वरियता सुची में जब देखते हो तो एक number मिलता है इसी carboxylik amal को इसको एक number मिलेगा तो देखो यह carbon कौन सा हो गया आपका alpha carbon हो गया और alpha carbon पर क्या उपस्तित आपका कोई amino समय उपस्तित है इसी कारण इसको क्या बोला जाता है alpha amino amal भी खहते हो यहाँ तक साइध मेरी इतनी बात आपके आगी समझ में चले दोस्तो नेचर की बात करते है आप परकरते में 20 परकार के amino acids पाई जाते है 20 परकार के amino amal पाई जाते है जो की विभिन परकार के protein अनों का निर्मान करते है क्या बनाते है यह मेनी कई परकार के protein अनों का निर्मान करते है चले दोस्तो अब बात करते हैं अपने जो आपके एमिनो अमले होते है इसमें देखो एक तो कार्बफलिक समयों पाया जाता है और आपको पता है ये कार्बफलिक समयों कैसा होता है नेचर में अचिजन एटम से हाइड्रोजन जुड़ा होगा है जिसके कारण यहां से एच प्लस आराम से रिमूँ हो सकता है यानि ये प्रोटोन दे सकता है और आप जानते है वह होते है जो प्रोटोन देते है तो इसकी नेचर कैसी होगई एचिडिक होगई इसकी बात करते है आप देखते हो कि इस पर क्या पाई जाते है लोन पेर पाई जाते है इस कारण जो आपका एमिनो समू होता है वह नेचर में कैसा होता है बैसिक होता है या आपका शारी प्रकरती का होता है चलिए अब बात करते हैं एमिनो एसिड के क्लासिफिकेशन एमीनो अमलों का वर्गी करण देखना Classification of Amino Acids Classification of Amino Acid देखिए दोस्तो Amino Acid का अपन करते Classification Classification जब आप करोगे तो यहां से इसका Classification अलग-अलग अधार पर किया जा सकता है देखिए दोस्तो Classification में Carboxlic Sumo है और आपके जो Amino Sumo है इसमें जो Carboxlic Sumo है से Amino Sumo की जो उपस्तिति आपको दिखाई देगी उसके अधार पर इसको बाटा गया Alpha, Beta, Gamma और आपका Del Amino Acid में किसमें बाटा गया Alpha, Beta, Gamma Del और कई वुक में आपको क्या मिलेगा इसको आप Lambda भी कह सकते यह साइन किसका आपका Lambda का साइन है बात करते हैं सबसे पहले Alpha Amino Ampli Alpha Amino Ampli क्या होते है तो Alpha Amino Ampli आपके वो होते है जिनमें आपका जो Carboclic Samoy की बात करें तो Carboclic Samoy से Alpha इस्तिती पर क्या होता है आपका Amino Group होता है देखना NH2 CH2 CO2 यह सबसे सरल्तम Amino Ampli होता है और इसको बोला जाता है Glycine आप देख पारे हो देखो यह position कि रियात्मक समोशी जुड़ावा शिदा कार्बन कौन सा यह हो गया इसका मतलब ही हो गया आपका Alpha Carbon और इसका अलफा कार्बन पर कोई जुड़ा होगा आपका Amino Sumo है तो इसका नाम क्या हो देगा Alpha Amino Acid समझे यह Alpha Amino Acid है और इसको क्या बोला जाता है इसका नाम क्या होता है इस Amino Acid का Glycine होता है चलिए अब देखना यहाँ पर एक Hydrogen मैंने Replace किया और इस Hydrogen के स्थान पर मैंने लगा दिया एक Methyl Sumo है देखिए NH2 CH CS3 और यह आपका हो गया CO2 आप देख पा रहे हो देखो इस कार्वन समझे यह भी Alpha Estatih होई और इसी Alpha Estatih पर आपको क्या दिखाई दिया Amino Sumo दिखाई दिया तो यह क्या होगी एक परकार का Alpha Amino Acid हो गया और इसको बोला जाता है Elenin क्या बोला जाता है Elenin कहोगी आप Elenin चलिए यह तो होगे आपके Alpha Amino Amlis बात करते है Beta Amino Amlis की अगला है अपना Beta यह Beta Amino या Amino भी बोल सकते है आप आम ले चलिए Beta Amino Acid किसे खहते है Beta Amino Acid उसे कहते है जहां पर आपका Amino Sumo कार्बोक्सलिक समो से Beta इस्तती पर जुड़ा हुआ होगा मेरी वात को द्यान से सुनना आपका Amino Sumo कार्बोक्सलिक समो से Beta इस्तती पर जुड़ा हुआ होगा आप देखना जैसे आप आराम से बना सकते हो यह कार्बन कौन सा आपका Alpha Carbon यह कार्बन कौन सा हो गए आपका Beta Carbon और आप यहां क्या जोड़ सकते हो कोई NH2 समझ जोड़ सकते हो आई मेरी बात समझ में चलिए तो देखो दोस्तो यह कार्बन Alpha यह आपका Beta अब आप सकाई पेश नाम लिख सकते हो इस Beta Position के आदार पर चलिए लिखना देखो इसको Beta बोलोगे Beta पे क्या जुड़ा हो आपका Amino जुड़ा हो है चलो इसको नाम लिखो गोए तो Beta Amino इसको बोला जाता है तो क्या लिख दोगे 1,2,3 कितने कार्वन होगे 1,2,3 तो क्या लिख दोगे प्रोपेनोई के अमले इसको लिखा जा सकता है प्रोपेनोई के अमले समझगे मेरी बात को इसी परकार आप क्या कर सकते हो यहां पर hydrogen को replace करके एक methylish समोय भी लगा सकती हो चलिए तीसरी बात करेंगे अपने gamma amino acid की gamma amino acid जानती क्या होगा जो carbox लिख समोय होगा उससे आपका जो amino समोय होगा वो gamma इस्तती पर जुड़ा हुआ होगा कैसे देखिए इदर इससे जुड़ाओ आपका alpha carbon यह यह आपका beta carbon और यह कौन सा होगा आपका gamma carbon हो जाएगा और इस gamma carbon से क्या जुड़ेगा आपका कोई amino समोय जुड़ेगा आई बात समझे में चलिए यह आपका alpha यह beta और यह क्या होगा आपका gamma हो गया आप यदि इसका आई पेश नाम लिखोगे तो क्या लिखोगे देखना gamma पर कौन तर समोग पस्तिता आपका amino तो लिख दोगे gamma amino इसको वो लोगे आप गामा इसको लिखोगे gamma amino अब देखना कितने carbon है एक दो टीम चाड़ मुक्य स्रंकला में चार कारवन है चार कारवन है चार कारवन के लिखोगे ब्यूटेन लिखोगे तो क्या हो जाएगा gamma amino ब्यूटेनोई के यह हो जाएगा इसका नाम आई मेरी बात समझ में चलिए ये तो अपने वरगी करण किया इसी परकार आप लिख सकते हो डेल का भी लिख सकते हो उसमें क्या गरोगे एक सीस्टू समझ और बाद में क्या लिख दोगे आप यहाँ पर एक अनस्टू समझ लगोगे पहला क्लासिफिकेशन है कंक्लिट आपका चलिये बात करते हैं अपने दूसरे ख्लासिफिकेशन की दूसरा क्लासिफिकेशन किया गया जो कार्बोक्स लिख समू है और एमीनो समू है उनकी संक्या के आधार पर किया गया तो दूसरा क्लासिपिकेशन का जो में बेस है आधार है वो लिख रहा हूं एमिनो समु है तता कार्बोक्सलिक समु है की संक्या के आधार पर की संक्या के आधार पर चलिए दोस्तों एमिनो समु है आप जानते हो एनेच टू और में नें बोला है इसके नेचर केसी होती है basic होती है या खषारी होती है बात करेंगे आपके कर्बोक्सलिक समु है की तो में ने बोला की यहां पर सी ओएच होता है यहां से एक प्रोटोन आसानी से निकल सकता है इसलिए इसकी नेचर केसी होती है एसिडिक याँ आपकी अमलिये होती है अब देखना इसके आदार पर आपका होगा कोई एसिडिक एमेनो एसिड एसिडिक एमेनो एसिड वो होगा जिसमें कार्बोक्सलिक समुए की संक्या आपके amino समुए से क्या होगी ज्यादा होगी इसका मतलब आपके acidic गुरुप ज्यादा होगे उसी को आप क्या बोल दोगे acidic amino acid चलिए बात करेंगे basic amino acid बैसिक में क्या होगा आपके NH2 समुए है इसका मतलब सारी समुए से अधिक होगे तो यहां लिख दूँगा में आपके NH2 समुए यानि जो basic गुरुफ है वह इस कार्वक्स समुए से क्या होगे ज्यादा होगे चलिए एक होता है आपका neutral amino acid क्या कर दोगे यहां पर आपका जितने amino समुए होंगे उतने क्या होंगे आपके कार्वक्स लिख समुए होंगे यानि कि जितने amino समुए उतने आपके क्या कार्वक्स लिख समुए होगे आई मेरी बास समझी में चलिए इसका example तो आप जानते हो बकूबी देखो दोस्तों NH2 CH2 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 क्या बोला जाता इसको glycine बोलते हो आप सबसे सामाने amino acid होता है यह आप देखो amino समुए और कार्वक्स लिख समुए दोनों क्या है समान है इसका मतलिब क्या हो गया यह आपका neutral हो गया या उदासीन amino हमल हो गया चलिए इसी परकार आपने देखा था यह के NH2 CH CH3 क्या बोलते हैं इसको बोला जाता है elenin, क्या बोला जाता इसको elenin elanin भी बूल सकते है elenin भी बोलते हो देखो anh- אנחנו समोय है और आपकी सीवाच समोय है दोनों के संक्या क्या है यहाँ पर बराबर चले दोस्तो इसकी बात कर लेते हैं आपका acidic amino acid यहाँ पर क्या होगा आपके कार्बोक्स लिख समय है ज्यादा होंगी मेरी बात समझ गए तो देखना एक्जाम्पल लिखते है सीवच कार्बोक्स लिख समय कोई दे रहा है आपको इसी परकार यहाँ CH2, यहाँ CH यहाँ कोई एमिनोचेड होगा और यहाँ क्या होगा आपका कोई कार्बोक्स लिख समय होगा मेरी बात को द्यान से देखना में क्या बोल रहा हूँ देखो कार्बोक्स लिख समय यहाँ पर क्या है दो है जबकि आपका एमिनोच समय क्या है एक है तो इसकी तुलना में पहरें मैं धेखो Amino sangre की तुलना में आपकी जो अम्ली गूरूप होते है एचिडी गूरूप होते है वह क्या है जादा समझे मेरी बात को इसको बोला ज्याता है यह आपका सखे इसकी बात करर रहें दुपारा बता रहा हूं इधर लिख नहीं एकचाने हैं क्या लगाऊ है कोई सी योस लगाऊ है समझके मेरे बात को चले दोस्तों यहां पर कार्भोक्स owns इमृनों समय की तल्लना में एक ज्यादा होती है यह तो एक है आपका कषारीय समुई जबकि आपकी अपलियं है दोय इस कारन यहूण होगा है और इसका सामाने नाम होता है aspartic acid या aspartic amul, मामला clear है, आई मेरी बात समझ में, चलिए, अब अपन बात करते आगे की, इसका एक example और कर लेते हैं, जैसे, जानते हैं अब glutemic acid, उसके structure क्या होती है, उसमें क्या होता है, आपके, दो carbox लिक समुए होते हैं, और यहाँ पर एक CH2 समुए क्या हो होगा, ज्यादा होगा, समझ गए मेरी बात को देखो, यहाँ पर तो आपके यह समुए है, एक है, CS2 समुए, जबकि वहाँ क्या होगा, जब बात करो गया, आप glutemic acid की, तो एक CS2 समुए की वरदी और हो जाए, कैसे, CH2, CH2, CH, NH2, और आपका यह समुए, यहाँ में देखा आपने, दो आपके कार्बोक्रिक समुए है, जबकि एक आपका क्या है, कोई amino समुए है, तो अब यहाँ आपने देखा, क्या देखा, यदि आप यहाँ देखोगे, तो आप यह पाओगे, कि इसमें जो अमली समुए है, वो जादा इस सारी समुए की तरुला में, और इसको क्या बोला जाता है, ग्लूटेमिक अमली, क्या बोलते हैं इसको, ग्लूटेमिक के अमली, चलिए, यह अपने बात की, एसिडिक की, और आपका निट्रल, चलिए, अब बात करने जारे हैं अपन, basic amino acids की, अब यहाँ क्या होगा, basic की बात करेंगे, तो basic वाले में, आपके NH2 समुए ज्यादा होगी, किसकी तुलना में, कार्बोक्सलिक समुए की तुलना में, तो देखना यहाँ क्या होगा, आपके NH2, NH2 का मतलब कौन सा ग्रूप है, basic ग्रूप ज्यादा होगा, किसकी तुलना में, कार्बो समय कैसा हो गया आपका यह होंगे आपका एसिडिक गुरुपट गुरुप कशले दोस्तों बात करती इसले क्या होगा मिन जो आपके था एक था सब्सक्सेंज नेजसिंद वो कर शक्ते व बिलकुल अरहांसे कर सक्यों किसी प्रकार की कोई प्रोब्लम नहीं है कोई भी आप amino acid देलो और उसमें क्या करना आपको COH Samoa की तुलना में आपके जो amino Samoa है उनकी संक्या आपको क्या रखने पड़ेगी ज्यादा रखने पड़ेगी कैसे रखने पड़ेगी चलिए दोस्तो इसका example करते हैं अपने देखिए दोस्तो इसका example जब अपन करेंगे तो आप देखोगे देखो यहाँ क्या होता है आपका एक एनस्टू समोता है फिर आपका CH2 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 CH और यहाँ क्या लगा सकते हो आपे कोई एक एनस्टू और लगा सकते हो और यहाँ आप क्या लगा सकते हो कोई आप COOH लगा सकते हो समझगे मेरी बात को क्या देखा एमिनो समोय की संग्या यहाँ क्या है ज्यादा है क्या है एमिनो समोय की संग्या यहाँ आपको ज्यादा दिखाए दे रहा है इसी कारणे यहाँ पर आपने क्या देखा दोस्तो यहाँ पर आपने देखा कि इसकी जो nature है वो कैसी हो जायेगी basic nature हो जायेगी basic nature हो जायेगी और इसको बोला जाता है lysine क्या कहते हूँ इसको lysine इसका नाम होता है lysine यह दोस्त अपने बात की एमिनो समू है और कारवक्स लिख समू है कि संक्या के आधार पर क्लासिफिकेशन चलिए तीसरा जो क्लासिफिकेशन किया गया एमिनो एसेड्स का उसकी बात कर लेते हैं तो देखिए यहां से क्लासिफिकिटिए आने की संभाए न ज्यादा रहती है आपकी साय बौर्ड एक्जाम की बाद करो और कंपटेशन एक्जाम की बाद करो और अथ अन्य उन्वाटका बने में एमीनो एसिड देखिए आवस्यक और अनावस्यक एमीनो अमल इनको बोला जाता है आवस्यक वै अनावस्यक एमीनो अमल नाम से साइद आप समझ गई होगे मेरी बात को आवस्यक एमीनो अमल कोन से होते है और आपके अनावस्यक एमीनो अमल कोन से होते है चलिए देखो आवस्यक तो वो होते है जो अपने लिए जरूरी होते है और ये वो होते है जो अपने लिए जरूरी नहीं होते है कैसे चलिए देखना नेचर में 20 प्रकार के एमीनो एसिड आपको देखने को मिलेंगी जिसके दोवारा सभी प्रकार की जो प्रोटीन्स होती है उनका निर्मान होता है समझ गें मेरी बात को आवस्यक एमिनो अमल उन्हें कहते हैं वे एमिनो अमल जिनका संसलेशन मानव शरीर में नहीं होता है यानि मानव का जो शरीर होता है उनका संसलेशित नहीं कर पाता है लेकिन वो अपने लिए बहुत आवस्यक होते है और इसके लिए अपन क्या करते है उनको बाहर से लेते है और अपने को बाहर से लेना जुरूरी हो जाता है समझ गे शरीर द्वारा संसलेशिते नहीं होते हैं, उसको बाहर से लेने की आवस्यकता होती है, उन्हें आप क्या बोलोगें yak Оaksic amino और अवयशक का मतलब हो गया जिन sous की पूर्टी अपने खोजन के द्वारा 000 हो जाती है समझ और अनावसिक एमिनो अमले जिनका संसलेशन मानव सरीर में नहीं होता है उनको बाहर से लेने की आवसिकता होती है या बाहर से लेना जुरूरी हो जाता है मानव सरीर की वरदी और विकास के लिए उन्हें बोला जाता है आवसिक एमिनो अमले वो होते है जिनका संसलेशन मान आप से यह पूछ सकते हैं objective टाइप में तो निमन में से आवसेख amino अमले नहीं है कि समझगे इसे भी आ सकता है निमन में से आवसेख amino हमले हैं तो आपको क्या करेंगे amino acid दे देंगे पिर आपसे पूछ लेंगे समझ गए मेरी बात को इसके लिए 10 ऐसे amino acid होते हैं जो आपके लिए क्या होते हैं आवसेख होते हैं जिनको आपको बाहर से लेना ही पड़ेगा चलिए इसके लिए ट्रिक होते है टीवी मील पाथ देखो दोस्तों टीवी मील पाथ कितने इसमें अकसर है एक दो तीन चार पांच है साथ आट नो दस होगे चलिए दोस्तों इसके ट्रिक है ये ग्याद करने के और कौन से वालों की आवसेख एमिन और एसेड को ग्याद करने की चलिए इसको क्या वहला जाता है ट का मतलब हो गया ट्रिफ्टो V ka मतलब क्या होगा Veline V ka मतलब होगए आपका Veline M ka मतलब क्या होगा Methion Is I ka मतलब क्या होगा I소 Lusine L ka मतलब होगा leucine leucine इस L का मतलब होगा lysine इस P का मतलब होगा phenyl eellanine इस A का मतलब होगा arginine इस P का मतलब होगा देखना अब यहाँ पर आगे tryptofen तो वापिस तो नहीं आ सकता यहाँ आएगा tryonin और ये जो है चोटा इसको बोला जाता है histidine क्या बोला जाता है इसको histidine, तो ये दस आवसिक amino acid होगे, इनको ग्याद करनी की या याद करनी की trick क्या है, tv meal path दुबारा बता रहा हूं में T का मतलब Tritofen, V का मतलब A, Veline, M का मतलब हो गया आपका Methionine, I का मतलब हो गया Isolucine, L का मतलब हो गया Leucine, और A का मतलब L उसका क्या हो गया? Lycine, P का मतलब Phenylalanine, A का मतलब Arginine, पिर T का मतलब T धरा गया दो बार, Tritofen आ गया, तो वहां क्या हैगा वो Threonine, और H का मतलब क्या हो जाएगा? आपका Histodine, समझ गए ना? और एक A और हो गाज उसका क्या बोलोगे आप A? Arginine, ये ट्रिक होती है Amino Acid को ग्याद करने की, जो क्या है आपके लिए? बहुत ज्या समझ गए मेरी बात को, चलिए दो, ये अपन ने फड़ा Amino Acid का Classification, अब अपन बात करते हैं, जो आपके Amino Acids होते हैं, उनकी Physical Properties, उनके भोतिक गुण क्या होते हैं, तो देखिए आप, देखिए आप, फिजिकल प्रोपर्टीज ओफ, फिजिकल प्रोपर्टीज ओफ, फिजिकल प्रोपर्टीज ओफ, अम आइनो Acid, और वो मुक्यरूप से आपके Alpha Amino Acid, चलिए दोस्तों, यहां से यह MTR टोपी की मान सकते हैं, दो तिन इसी ट्रम आएगी, जो बहुत Important होगी आपके लिए, कैसे, देखो, सबसे पहला Point, आपकी जो Amino Acid होते हैं, वो क्या होते हैं, रंग हीन, इसका मतलब है, Colorless होते हैं, इनका कोई रंग नहीं होता है, दूसरी बात, यह क्या होते हैं, Crystalline Solid होते हैं, Crystalline Solid का मतलब होगे, Crystallia Toast होते हैं, यह होगे आपके Crystallia Toast, चलो, दूसरी अपन बात करेंगे, इसमें, Amino Acid के Physical Properties की बात करेंगे, आपके जो Amino Acid होते हैं, वो Acid में भी विले होते हैं, बैस में भी विले होते हैं, और Salt में, यानि अमले उक्षार थता लवण, तिनों में क्या होते हैं, विले होते हैं, Acid, बैस, और आपका Salt, इन में क्या होते हैं, यह Solible होते हैं, चलिए, तीसरी बात करेंगे, बड़ी Important बात है, जो Point है, वो बड़ा Important रहेगा आपके लिए, इसलिए क्या लगाओगे, इसको, Super MTR लगाओगे, चलिए, दोस्तों देखना, आपका जो होता है, Glycine, अब इसी साल, 2020 में, B.S.E.R. की बात करों में, मादेमिक सिक्षा बोर्ड, अजमेर दुआरा आयोजित रसाइन विज्ञान की परिक्साती, उसमें ये क्युस्तन आया था, क्युस्तन क्या था, कि आपको एक A.E.E.M.E.N.O.A.M.L.E. का नाम लिखना है, जो की प्रकासिक समावेवता नहीं दरसाता है, तो यहाँ पड़ता इसका आंस्वर है, Glycine, प्रकासिक समावेवता नहीं दरसाता है, नहीं दरसाता है, उस कुछन का अंस्वर तो था ये अब इसका कारण बताना पड़ेगा आपको क्यों नहीं दरसाता है और अभी तक आपने स्टिरियो केमेश्ट्री त्रिविम रसाइन नहीं पड़ रखी हाँ आपने चीज पड़ रखे किरेल कार्बन जिसको बोला जाता है समयमित कार्बन उसी इसे आप आंसर निकालोगे चलिए देखना ग्लाइसिन की स्ट्रक्टर होती है एनच्टू शियएस्टू शियोज इसको बोला जाता है अब आप देख पारियो किरेल कार्बन क्या होता है किरेल कार्बन वह कार्बन होता है जिससे चार डिपरेंट एटम्स जुड़े और वह कार्बन आपका SP3 संक्रित होना चाहिए आई मेरी बात समझे में चलो आप देख पारियो जो यह कार्बन इस कार्बन से यह वाले इस गुर्प तो डिपरेंट है लेकिन यहाँ पर क्या आगे दो हाइड्रोजन आगे समझे के मेरी बात को यहाँ पर दो समझ गये आगे यह कि रेल हो गया और यह के रेल होने के कारण यहाँ प्रकासिक समायोता नहीं दरसाता है क्योंकि एक प्रकार का क्या हो गया प्रकास अक्रिये योगे इसका कारण यह कि इसके अलवा जितने भी वह अंपाशिक्षा असने के फूर में पया जाता है कि रेल कार्बन पया जाते है यहाँ लिख देता हूं इसको को छोड़ कर आल एमीनो एसिड एक्सेप्ट कौन उसमें आपका अप्वाद ग्लाइसिन क्या दरसाते है और ग्यूज अप्टिकल आइसो मेरी जम प्रकासिक समायोता दरसाते है और सभी कैसे होते है प्रकास शक्रिय योगिक होते है बस इस इंपोर्टेंट पॉइंट को आपको ध्यान रखना है यहां से बहुत बार क्यूस्तन पूछा जा चुका है समझ गए मेरी बात को चले तीन पॉइंट हो गए इसका अगला पॉइंट उसकी बात करने जारों में अगला जो पॉइंट होगा एमिनो एसिड के जो मेल्टिंग पॉइंट होते है जिसको आप बोलते हो गलनांक वो क्या होते है हाई होते है चले दोज़तो एक अगला क्यूस्टन है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है टोपिक है एक स्पेसल टोपिक है ये भी क्या है आपके लिए बहुत स्पेसल है कि वाउहें वह होता है, यहां से क्यूस्तन होता है बोलड एकजाम की वात is ने इसी और याए यहिए और ह हो रहा है आँग्रजी में भी जूटरएंगे हिंदीहां को बोला जाता है जिटर और हाईappelle ऐक और कि एमफोलाइट आयन और एमफोलेट आयन का मतलब हो गया यहां इंदी में हो जाएगा उभे धर्मी आयन समझे और इसी को बोला जाता है बाइपोलर का मतलब क्या हो गया द्वी-धुर्विय आयो आया इसे किसी प्रकार की कोई प्रोब्लम है चलिए आये देखते हैं देखो जुट्राइन क्या होता है आप जानते हूँ कि आपके जो एमिनोसेड होते है उसमें एक एमिनो गुरुप होता है जो क्या होता है आपका बैसिक होता है और एक होता है आपका कारबोक्स लिख समुए जो केसा होता है आपका SCD कोता है अब देखो, SCD कैद इसका मतलब क्या होगा यहां से एक H plus remove होगा और यह यहां क्या बना सकता है CO minus बना सकता है बन सकता है, इसी परकार इसके पास में क्या है यह एक base हुआ या नहीं हुआ खशार क्योंकि इसमें क्या पाई जा रहे है लूइस सार की माती कारी करेगा loan pair की presence है एका की electron यूग में पाई जाते है इसके कारण यह क्या कर सकता है कोई electron गरहन कर सकता है इसका मतलब H plus को गरहन कर सकता है तो क्या बना सकता है NH3 plus बना सकता है इस परकार यह किरिया करके basic और SAD H plus का त्याग करके SAD के द्वारा और basic के द्वारा H plus को यानि proton को गरहन करकी proton का त्याग हो रहे proton का गरहन करके समझ गे यह क्या करते है एक internal salt का निर्वान करते है आंत्रिक लवन बनाती है और इसी आंत्रिक लवन को बोला जाता है ज्विटर आयन क्या बोला जाता है आंत्रिक लवन को ज्विटर आयन कहते है चलिए देखना कैसे होता है उसकी बात करते है देखो R हो गया यहाँ आपका CH यहाँ आपका होगा NH2 और यहाँ आपका क्या होगा COOH दोस्तो इसमें किरिया होगी तो क्या होगा यहां से एक H पलस रिमूव होगा proton निकलेगा यह proton कहां चला जाएगा इसके पास में क्या उपस्तित है लॉन पेर है यह क्या कर लेगा electron गरहन कर लेगा चलिए अब क्या होगा मसलब H पलस इसमें क्या कर लिया ग्रेंड कर लिया H पलस ग्रेंड क्या तो R, C, H यह बन गया C, U माइनस यहां क्या देगा बताओ मेरे को एक प्रकार का पोजिटिव आइनस भी इसमें नेगेटिव आइनस भी है क्या बना एक आंत्रिक लवन का निर्वान हो गया और इसे ही आंत्रिक लवन को बोला जाता है ज्विटर आइन इसी को बोला जाता है एमपोलाइट आइन इसी को बोला जाता है बाईपोलाइन वह धर में आइन क्यों खा जाता है क्योंकि इसमें अमलिये भी होते हैं गुण और अक्षार ये समों भी पाये जाते हैं या positive आइन भी होते हैं या negative आइन भी होते हैं खैसकते हो चलिए इसी को बोला जाता है जीटराइन और यह आपका क्या होता है वाइफलर यानि दो दूर्वे हो गई इसमें समझ गई मेरी बात को यहां पर किसी प्रकार की कोई problem आपके नहीं होनी चाहिए चलिए next point की बात करते हैं जो आपके जितने भी amino acids होते है वो वन डिगरी एमिन इसका मतलब है यह कैसे बनेगी आप क्या करोगे अमोनिया है इस अमोनिया के hydrogen का replace करोगे किसी एक alkylis अमोय दुआरा तो आपका क्या बन जाएगा इसको क्या बोलोगे आप वन डिगरी एमिन तो आपके जो amino acid होते है वो वन डिगरी एमिन की बात कर रहा हूं में और इसके अलावा carboxlic amyl इन दोनों के जो गुण होते है जो लक्षन होते है वो दरसाते है इन दोनों के गुण भी दरसाते है इनके जो लक्षन होते है वो भी दरसाते है कौन आपके amino acid यहाँ पर किसी प्रकार की कोई problem है चलिए अगली बात करते है अपने देखो एक important point यह भी है इसको ध्यान रखना आपके जितने भी amino acids होते है वो nature में कौन सी form exist करते है उनका configuration क्या होता है तो इसके लिए मैंने आपको deal configuration फड़ा रखा है और ध्यान रखना मेरी बात को जितने भी natural amino acids होते है जो nature में पाई जाते है उन सबका क्या होगा विन्यास ऐल होगा समझे तो यहाँ एक बात लगा जेता हूं मैं लिख जेता हूं आल नेचुरल एमाइनो एसिड्स आर एमाइनो एसिड्स से आर क्या होते है वो एल फोरम होते है इसका मतलब क्या होगी वो एल एमीनो एसिड्स होगे इस बात को आपको क्या रखना है ध्यान रखना है जितने भी एमीनो एसिड्स होते है बता रखा आपकों चलिए यहां से यह हो गया अब हञ़िए अगली बात करते है आपका एक होता है आईसो अलेक्ट्रिक पॉइंट जिसको कहां जाता है समवीबव बिंदू यह इस एमिनो एसेड से इनकी फिजेकल प्रोपरटीज का लास्ट पॉइंट यह भी इंपोर्टेंट पॉइंट है यहां से भी सीधा सीधा क्युसन बनता है कि आईसो अलेक्ट्रिक पॉइंट क्या होता है तो देखिए आईसो अलेक्ट्रिक पॉइंट इसको बोला जाता है समवीबव बिंदू तो देखना दोस्तों यहां लेक्ट्राओं में समवीबव बिंदू देखिए आईसो अलेक्ट्रिक पॉइंट क्या होता है आपका यह समवीबव बिंदू और यह भी क्या आपका बड़ाई इंपोर्टेंट टोपिक है चलिए समवीबव बिंदू होता क्या है देखो आप जानते हो आपने कोई एक सेटप सेट की है बात करते हैं इलेक्ट्रो केमिस्ट्री की और चलते है उसमें आपने इलेक्ट्रो लाइट बर दिये इलेक्ट्रो लाइट का सोल्यूशन बर दिया और इलेक्ट्रो लाइट का जब आपने solution भरा तो आपने देखा कि उसके जली विलियन आपका जो विद्धुत अपकटे होता है उसका जो जली विलियन होता है उसमें आपने क्या किया विद्धुत विभव लगाया और विद्धुत विभव लगाया इसका मतलब क्या हो गई विद्धुत धरा परवाय होने लग जाएगी जैसे ही विद्धुच धारा का वहाँ परवाह होगा अब क्या होना स्टार्ट हो जाएगा उसमें जो आयन्स होंगे वो कैथोड की और जाएंगे और खिदर चले जाएंगे आपके आयनोड की और चले जाते हैं मामला कलियर है यहां तके तो आप आराम से क्या कर सकते हो जिसा की जानते हो यह आपने कोई सेट अप सेट किया यहां पर कोई दो अलेक्ट्रो लगा दिये और इसमें क्या वर दिया आपने कोई सोलूशन वर दिया और इसको क्या वोलते हो आपे यहां आपने ले लिया कोई electrolyte ले लिया और इसका बना दिया आपने solution ये आपको पता है ये आपका क्या होता है anode होगा और ये कैसा होगा positive समझ गई मेरी बात को और इधर क्या होगा आपका कोई cathode होगा वो क्या होगा negative होगा ठीक है ये एक इपातर में किरिया हो रही है आप देखोगे कोई AC pH होगी कोई solution की जिसमें क्या होगा आपने लगाया विद्धित भी भव लगाया समझ गई मेरी बात को अब I mean i sign % होग अब भी जा सकते हैं और आपके ईयन किदर सकते हैं के थोड की ओची मामلة clear है तो आपने पढ़ा था जिसे एलेक्ट्रोलाइटिक आप सेल पटते हो सेम प्रोसेज अहां होती है वेसी होगी नेगेटिव आइन पोजिटिव क्योर पोजिटिव आइन नेगेटिव क्योर गमन करने लग जाते अब यहाँ पर क्या होगा एक ऐसा पी एच मान आएगा वेलियन का जिस पर आपने विजुत्विवाव लगाया विजुत्विवाव लगाने पर आपके एमेनो एसिड ना तो इधर गमन करेंगे और ना आपके इधर गमन करेंगे यानि वो एनोड की और भी गमन नहीं करेंगे और आपके केथोड की और भी गमन नहीं करेंगे किसी भी लक्ट्रोड की और वो गमन नहीं करते हैं तो यहां मैं बता सकता हूँ कि वीलियन का वह पियज जिस पर आपने विद्धुत विभाव लगाया और विद्धुत विभाव लगाने पर आपका जो एमीनों अमले है वो किसी भी लक्ट्रोड की और गमन नहीं करता है दुबारा बोलरहों मैं इस परिवासा को वीलियन का वह पियज जिस पर विद्धुत विभाव लगाने पर एमीनों अमले किसी भी लक्ट्रोड की और गमन नहीं करते है उसे क्या बोलते हो आप सम विभाव बिंदु यानि उस बिंदु को क्या बोलते हो सम विभाव बिंदु खरते है चलिए आपके अलग अलग यदि आपने एमीनों एसिड लोगे तो उनके सम विभाव जो बिंदू होंगे आइसो ऐलक्ट्रिक पॉइंट होंगे वो भी क्या होंगे अलग-अलग होगे चलिए अब देखो खास बात क्या होती है जहां आपका सम विभाव बिंदू होता है वहाँ पर निम्न के जो मान होते है वो न्यून्तम हो जाते हैं, किस-किस के, तो यहां नोट लगा के आपको लिखना पड़ेगा, बड़ी इंपोर्टेंट बात है, आ सकता है क्यूसन डाइरेक्ट, समझे बहुत बिंदू पर, आपके विलेता, आपकी चालकता, समझे आपकी इस्यानता, इसके अलावा आपका परासरन डाप, विलेता, चालकता, श्यानता, परासरन डाप, इन सबके मान इस समझे बहुत बिंदू पर क्या हो जाते हैं, न्यून्तम हो जाते हैं, या कम हो जाते हैं, यह बात की अपने आज, ऐमीनो एसिड़ की, उसका क्लासिफिकेशन, उसकी प्रॉपरिटीज की, अब यहां से जो इंपोर्टेंट पार्ट है, वो मैंने आपको बता दिया है, कि क्यूशन कहां से बन सकता है, कहां से आ सकता है, डाइरेक्ट उसन आता है, यदि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसको अपने यार दोस्तों में अधिक से अधिक सेर कीजिए यदि चैनल पर आप पहली बार आयो हो अभी तक के आपने इसको सबस्क्राइब नहीं किया है तो जो बेल आइकन है उसको दबाईए और चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए लाइक कीजिए अपने यार दोस्तों में और अधिक से अधिक कमेंट द्वारा हमें सुझाव दीजिए टैंक्स